Hello everyone, welcome to my YouTube channel Riya study point. So friends, आज के वीडियो में हम जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी से रिलेटेड 25 मोस्ट आईएमपी क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें और वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन रखा गया है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें और यदि फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। आज के वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा दांत का शिखर बना होता है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में लिए हैं, यदि किसी का भी राइट आंसर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाएं और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर भी शेयर कर सकते हैं हमारे साथ कि आपने कितने राइट आंसर्स दिए हैं। और फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन हैं इनको हम विथ डिटेल के साथ सॉल्व करने वाले हैं फ्रेंड्स, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो दांत का शिखर डेंटिन का बना होता है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन सी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें यहाँ पे हम एनिमल की, आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि दांत की बाहरी परत को क्या कहते हैं। तो दांत की बाहरी परत को एनिमल कहते हैं और यह जो एनिमल है यह हमारे शरीर का सबसे मजबूत भाग होता है। तो फ्रेंड्स, आप इन दोनों को ही याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, मेंढक के दांत होते हैं। तो मेंढक के दांत होमोडोंट होते हैं, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन ए है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, छिपकली एवं मेंढक के दांत एक ही प्रकार के होते हैं और इनको होमोडोंट कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक वर्ड लिखा है थीकोडोंट। जो थीकोडोंट है ऐसे दांतों को कहा जाता है जो मसूड़ों में धसे हुए होते हैं, जैसे कि जो ह्यूमन डेंट हैं, मनुष्यों के दांत हैं, तो ऐसे दांतों को थीकोडोंट कहा जाता है फ्रेंड्स। तो आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक एक कथन करके देख लेते हैं कि कौन सा सत्य है विटामिन ई के संबंध में। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है यह विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है, तो यहाँ पे ये कथन बिल्कुल ही सत्य है। और सेकंड ऑप्शन है हमारा, यह पत्तीदार सब्जी, अंकुरित अनाज तथा दूध आदि में पाया जाता है, तो ये कथन भी बिल्कुल सत्य है। और तीसरा ऑप्शन है, इसकी कमी से पुरुषों और महिलाओं में जनन शक्ति की कमी हो जाती है, तो ये कथन भी बिल्कुल सत्य है। यानी कि यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन डी है ये राइट आंसर हो जाएगा, उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं, तो इसको आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, पेप्सिन क्या है। तो पेप्सिन एक एंजाइम है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन बी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, जो एंजाइम है यह हमारे शरीर के विभिन्न भागों से स्रावित होते हैं एवं बॉडी के अंगों के विकास में सहायक होते हैं, तो इतना आप यहाँ से याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तन यकृत करता है, किंतु इसका संग्रह कहाँ होता है। देखिए फ्रेंड्स, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में।
तो ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन तो यकृत करता है, किंतु इसका संग्रह यकृत तथा पेशियों में होता है। यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन बी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और जो यकृत है, यकृत को लीवर भी कहा जाता है और यह जो यकृत है सबसे बड़ी बाह्यस्रावी ग्रंथि है, तो आप इसे याद रखेंगे। और यकृत में पित्तरस का निर्माण होता है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। बात करें यहाँ पे हम तिल्ली की, तो जो तिल्ली है यह शरीर का ब्लड बैंक कहा जाता है तिल्ली को। तो आप ये सारे फैक्ट है जो कोई याद रखना है आपको और आपके एग्जाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह कौन सा तत्व है जो एनिमल को कठोर बनाता है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी फ्लोरीन। जो फ्लोरीन है यह एनिमल तत्व को कठोर बनाता है। और एनिमल क्या है फ्रेंड्स, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। जो एनिमल है यह दांत की बाहरी परत को एनिमल कहते हैं और यह शरीर का सबसे कठोर भाग होता है, तो ये आपको याद रखना है। और जो कैल्शियम है, कैल्शियम की मात्रा सबसे अधिक मनुष्य के दांतों में पाई जाती है फ्रेंड्स, तो आप इसे भी याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे दुग्ध प्रोटीन कहा जाता है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कैसीन। जो कैसीन है इसे दुग्ध प्रोटीन कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दूध का रंग सफ़ेद कैसीन प्रोटीन के कारण होता है, लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि दूध का पीला रंग किस प्रोटीन के कारण होता है, तो कैरेटिन प्रोटीन के कारण दूध का रंग पीला होता है फ्रेंड्स। तो आप इन दोनों को ही याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडल्ट मनुष्य में किसकी कमी से दूध पचने में कठिनाई होती है? तो एडल्ट मनुष्य में रेनिन की कमी से दूध पचने में कठिनाई होती है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन डी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और रेनिन क्या है? तो रेनिन एक प्रकार का एंजाइम है जो आमाशय से स्रावित होता है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि रेनिन क्या है। तो रेनिन एंजाइम है जो आमाशय से स्रावित होता है, तो आपको ये भी याद रखना है। इस क्वेश्चन है हमारा, कौन सी बीमारी हार्मोनल बीमारी है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी घेंघा। जो घेंघा है यह एक प्रकार की हार्मोनल बीमारी है, तो आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कहलाता है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी इकोलॉजी। जो इकोलॉजी है इसमें जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कहलाता है। चलिए फ्रेंड्स एक एक करके हम सारे ही ऑप्शनों को सॉल्व कर लेते हैं। बात करें यहाँ पे हम इकोसिस्टम की, तो जो इकोसिस्टम है किसी क्षेत्र विशेष के जैविक घटक एवं अजैविक घटक के संबंध को इकोसिस्टम कहते हैं। बात करें हम यहाँ पे ऑटिकोलॉजी की, तो जो ऑटिकोलॉजी है इसमें केवल एक ही जाति के जीवों का अध्ययन किया जाता है। बात करें यहाँ पे हम सिनोकोलॉजी, तो जो सिनोकोलॉजी है यह किसी क्षेत्र विशेष में पूरे जीव जंतुओं के समुदाय के अध्ययन को कहा जाता है फ्रेंड्स। तो सारे इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप सभी को याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पैलेंटियोलॉजी अध्ययन है। तो पैलेंटियोलॉजी अध्ययन जीवाश्मों के अध्ययन को कहा जाता है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। बात करें यहाँ हम पक्षियों की, तो पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। और यही बात करें हम अस्थियों की, तो अस्थियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। तो फ्रेंड्स इन सभी को आप याद रखेंगे, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है ये सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, डायनासोरों का सुनहरा काल किस महाकल्प को कहते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मीसोजोइक काल। और जो मीसोजोइक काल है इसे रेप्टाइल काल भी कहा जाता है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आयोडीन युक्त नमक की मानव शरीर में क्या भूमिका होती है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए थायराइड ग्रंथि के कार्य का नियमन करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? तो हीमोग्लोबिन में एफी धातु पाई जाती है, लोह धातु। कौन सी? हीमोग्लोबिन में लोह धातु पाई जाती है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। और इसकी कमी से ही एनीमिया रोग होता है, तो आप इसे भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, गुणसूत्रों यानी क्रोमोसोम पर जीनों की उपस्थिति का क्रम है। तो यह रेखाकार है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन सी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। गुणसूत्रों पर जीनों की उपस्थिति का क्रम जो है वह रेखाकार है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक अंग कहलाता है? तो सही आंसर है यहाँ पे हमारा यकृत यानी लीवर। तो जो लीवर है यह रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक अंग कहलाता है, तो आप इसे याद रखेंगे। और यकृत में कुफर सेल पाए जाते हैं। कौन से? यकृत में कुफर सेल पाए जाते हैं जो रोगाणुओं को नष्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इतना याद रखें इस क्वेश्चन से आप। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, बीज किससे बनता है? तो बीज बीजांड से बनते हैं, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन डी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, निषेचन के बाद बीजांड से बीज एवं अंडाशय से फल बनता है, तो आप इसे याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपारी का खाने योग्य भाग है। तो सुपारी का खाने योग्य भाग भ्रूणपोष है, यानी क्वेश्चन का जो ऑप्शन बी है वो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटहल जिसे इंग्लिश में जैक फ्रूट भी कहा जाता है फ्रेंड्स, तो कटहल में खाने योग्य भाग होता है। तो कटहल में खाने योग्य भाग सहपत्र और परिदल पुंज होता है, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन सी है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, तो इसे आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, प्रतिजैविक औषधि अधिकतर किसमें मिलती है? तो प्रतिजैविक औषधि अधिकतर जीवाणुओं में मिलती है, यानी बैक्टीरिया में, यानी इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन ए है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जो एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है फ्रेंड्स वो अधिकतर बैक्टीरिया से प्राप्त होती है, तो फ्रेंड्स आप इसे याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उपापचय दर यानी मेटाबॉलिक रेट सर्वाधिक होती है। सही आंसर है ऑप्शन ए चूहों में। तो चूहों में मेटाबॉलिक रेट जो है सर्वाधिक होती है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे ज़्यादा ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है? तो सही आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी वसा। जो वसा है शरीर में सबसे ज़्यादा ऊर्जा संचय करता है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, वायरस रोग है। तो सही आंसर है यहाँ पे हमारा ऑप्शन है इन्फ्लूएंजा। जो इन्फ्लूएंजा है यह रोग वायरस के कारण होता है और इस रोग को फ्लू भी कहते हैं। और यह किस वायरस के द्वारा होता है? तो मिसो वायरस के द्वारा इन्फ्लूएंजा रोग होता है फ्रेंड्स। तो इतनी डिटेल आप यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जीवन की उत्पत्ति यानी ओरिजिन ऑफ लाइफ नाम पुस्तक को किसने लिखा था? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ए आई ओपेरन। जो ओपेरन है इन्होंने ओरिजिन ऑफ लाइफ यानी जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक को लिखा था। और कब लिखा था? तो 1936 में। 1936 में उन्होंने जीवन की उत्पत्ति पुस्तक को लिखा था और इस पुस्तक में इन्होंने जीवन की उत्पत्ति के बारे में विस्तार से वर्णन किया है फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है और ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जो कि आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन होगा। तो आज का आपका चैलेंजिंग क्वेश्चन है, मिट्टी के घड़ों में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? फ्रेंड्स आपके सामने चार ऑप्शन है, जो भी इसका राइट आंसर है आप अपने कमेंट बॉक्स में लगाएं और यदि इसके इससे रिलेटेड कोई डिटेल आपको पता है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए थैंक यू. आपको वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ढेर सारा लाइक करें, अपने स्टडी ग्रुप और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट तुरंत मिल सके। और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आप हमारी प्लेलिस्ट पर जाके विजिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय।